दोस्तों, क्या आप लोग भी सब क्रैक से परेशान हो गए हो? कैसे भी cracks हो, नई स्लैब को आप कास्ट करते हो, उसकी कंक्रीटिंग होती है और दूसरे दिन उस छत पे क्रैक आगे होते हैं। जहाँ कोई पुरानी छत है वहां से क्रैक आ गए हैं, सीलन नीचे आ रहा है, पानी नीचे रिस रहा है और अंदर dampness ही dampness हो गई है, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। भले आप Waterproofing वहां करा लो, coba करवा लो, चाइना मोज़ेक करवा लो या टाइलिंग करवा लो, कुछ भी करवा लेते हैं, लेकिन वो लीकेज रुकती नहीं है, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत रहती है मतलब। और cracks को आने के रीज़न काफ़ी ज़्यादा होते हैं, मतलब कंक्रीट सही नहीं बना या पानी ज़्यादा डाल दिया, कुछ भी हो जाए, आपकी स्लैब में लीकेज की परेशानी रहती रहती है, ऐसी dampness दिखे ही दिखेगी। जहां ये सामने आप जैसे देख रहे हो, ये जो बाथरूम है इसके ऊपर tile है, tile से पानी नीचे रिस रहा है और नीचे dampness हो गई है। यहाँ सीढ़ी पे पानी रिस रहा है, कमरे में dampness हो गई है, और यहाँ छत की नई कास्टिंग हुई है और यहाँ आप नीचे देख रहे हो सीलन दिख रही है। ये काफी ज्यादा दिक्कत रहती है। तो आज इस वीडियो में एक सोल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ, बहुत, बहुत अच्छा सोल्यूशन है, क्योंकि वो एक मतलब ज्यादा पैसे नहीं उसमें लगने वाले, इजिली वो हो जाता है। तो उसकी कंप्लीट डिटेल देता हूं मैं आपको, लगवाना कैसे है, मतलब उसको मैं पूरा प्रैक्टिकल करके आपको दिखा जाऊंगा। मैंने मतलब एक सैंपल उसका मंगाया और उसको दो तीन कंस्ट्रक्शन में यूज़ किया और रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा। तो मैं उसको यूज़ करके आपको दिखाता हूँ कैसे उसको अप्लाई करना है, क्या-क्या चीज़ें हैं, सब चीज़ें उसके बारे में बात बताऊंगा आपको। बाकी आपकी चॉइस होती है, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, आप पे डिपेंड है, लेकिन इसको देख लेते हैं। पहले मैं आपको प्रोडक्ट का बता दूं, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट मेरे को भी ये लगा, Porseal C-900। इस प्रोडक्ट का क्या है, मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म ये कर रहा है और इसको मैं अप्लाई करके आपको दिखाऊंगा कि कैसे अप्लाई करना है। इसी स्पेसिफिकेशंस में आगे आपको बताने वाला हूं, लेकिन हर कोई किसी, किसी भी टाइप का क्रैक है और आप इजीली कर सकते हो, कोई स्किल्ड लेबर की ज़रूरत नहीं है। मैं खुद अपने छत पे कर रहा हूं और या, या ऐसे ही हमने छः सात छत पे, छत पे किया हुआ है और उसका रिजल्ट भी देखा। दो तीन महीने से ये प्रोडक्ट मेरे पास है, तो काफ़ी अच्छा, बीच में बारिश भी हुई, काफ़ी हार्ड बारिश हुई है, लेकिन लीकेज की समस्या वहाँ हमने नहीं देखी। तो और मतलब जैसे प्रोडक्ट को अप्लाई करते हैं उसके छः घंटे बाद ही ये अपना रिजल्ट दे देते हैं। अभी मैं इसको आपको पूरा प्रोसीजर बताता हूँ यूज़ कैसे करना है। सबसे पहले ये जो cracks हैं, ये cracks आपके छोटे छोटे cracks है, पुरानी स्लैब है, ऐसे ही नई स्लैब जो होगी पहले दिन कास्ट की दूसरे दिन cracks हो जाते हैं, तो वहाँ पे आपको साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब पुरानी आपकी स्लैब है उसको क्लीन कर लो पहले, पॉसिबल हो स्टील ब्रश लगा लो जहाँ जहाँ आपका ये क्रैक है, जैसे ये क्रैक है हमारा, तो इसको मैंने कर लिया साफ़, जैसे साफ़ कर लिया उसके बाद कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं, मैंने ये लिक्विड लिया, इसमें थोड़ा सा डाला और सिंपली हमें क्या करना है, इसको अप्लाई करना है, ऐसे ऐसे और ऐसे, ये हमने इस पर अप्लाई कर दिया। एक लेयर जब ये हो गई उसकी, फिर हम इसको पूरे में कर देते हैं, पहले ये कर लिए, यहाँ भी अप्लाई कर लेते हैं। जहाँ जहाँ आपका क्रैक होगा, और इसको आप पूरे छत में अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इसके। जब एक लेयर हो जाती है उसके बाद आपको दूसरी लेयर इसमें लगा देनी है। और फिर इसमें क्या करना है, आपको गीले गीले में ही तो तीसरी चौथी लेयर लगा देनी है। और ये मत डरना कि इतनी लेयर लगानी पड़ रही है, काफ़ी सस्ता प्रोडक्ट है। दूसरी चीज़, Colourless है यार, जहां भी अप्लाई करोगे ये दिखेगा ही नहीं कि आपने यहाँ अप्लाई किया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ इस प्रोडक्ट की क्या है, लो Viscosity. आप समझो लो Viscosity है क्या, कितना भी छोटा hairline क्रैक होगा उसके अंदर घुस जाएगा, पूरा अंदर तक पेनिट्रेट होगा। hairline क्रैक है, बड़ा क्रैक है, डीप तक जाने वाला है ये, और उसको बंद कर देगा। मतलब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये तो है कि आपकी जो नई छत है उसके ऊपर कर लो। बाकी जहां आप चाइना मोज़ेक करते हो, आप कुछ Waterproofing अपने छत पे करवा रहे हो, Waterproofing तब तक वर्क नहीं करती अगर एक लेयर Waterproofing केमिकल की उसके नीचे नहीं मारी हो। और इंडिया में फर्स्ट टाइम आपको ऐसा केमिकल मिल रहा है एक अच्छे प्राइस में जो ये अच्छे से परफॉर्म कर लेगा। भले आप चाइना मोज़ेक कराओ, brick, brick, brick bed coba करवाओ, tile लगवाओ, कुछ भी लगाओ अपनी छत पे, लेकिन उससे पहले इसकी दो तीन लेयर लगा लेना, आपकी जो सीपेज होगी, लीकेज होगी, वो बिल्कुल एकदम से रुक जाएगी। कहीं से भी आपकी जो पानी है अंदर रिस रहा है, लीकेज हो रही है, जैसे यहाँ से पानी अंदर रिस रहा था और दीवार को लग के ऐसे काला कलर हो गया है या dampness हो गई होती है, स्मेल हो जाती है, तो क्या करना है आपको, ये लिक्विड जो है इसको दो तीन लेयर यहाँ अच्छे से, मतलब लिक्विड अंदर पेनिट्रेट होना चाहिए, इस तरीके से आपको फिलअप कर देना है। और जैसे आपको लग रहा होगा कि ये कलर ऐसा ही दिखेगा, ये Colourless है, मतलब कुछ टाइम बाद ये आपको वाइट कलर भी इसमें इतना ज़्यादा दिखेगा नहीं। तो एक अच्छे से लेयर बन जाती है और जो पानी होगा वो अंदर पेनिट्रेट नहीं हो पाएगा, क्योंकि जो ये चीज़ है ये लो Viscosity होने के कारण ये अच्छे से अंदर पेनिट्रेट हो जाएगी और अंदर गैप बनेगा ही नहीं, कोई वॉइड होगा ही नहीं, तो अंदर ये पानी को जाने नहीं देती है। और फिर ये सामने जैसे आप देख रहे थे जो बा, बाथरूम का छत था जहां से पानी की सीपेज हो रही थी और नीचे सीलन आ गई थी, dampness आ गई थी। तो जो भी जॉइंट होंगे, भले वो tile के जॉइंट हैं, आपके ब्रिक बेड coba के, चाइना मोज़ेक के, कहीं भी जॉइंट है, उन जॉइंट्स पे अगर तीन से चार लेयर अगर आपने ये मार दी तो उसके बाद वहाँ से पानी अंदर रिसना बंद हो जाएगा। एक Waterproofing लेयर ऊपर बन जाएगी, ना आपको tile तोड़ने की ज़रूरत है, कुछ नहीं करना है। एक सस्ते में ये cracks को बंद कर देगा, ये प्रोसीजर रहता है। कुछ cracks क्या होते हैं, काफ़ी बड़े होते हैं साइज में और ब्रश से अगर उन पे करोगे तो इतना ज़्यादा इफेक्ट उसमें नहीं पड़ता है। तो उस केस में आपको क्या करना है, जो फनेल होती है या कुप्पी होती है, ये जैसे सामने आप पिक्स देख रहे हो, इनमें आप केमिकल को फिल कर लो और उसको उसमें फिल करते जाओ केमिकल को, और पूरा फिल करके वो वॉइड्स भी आपके इजीली बंद हो जाएंगे।
तो हमें तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है। और नीलम बिल्डिंग कंपनी है, उनका ये प्रोडक्ट है। काफ़ी सालों से ये वर्क कर रही है कंपनी और Waterproofing प्रोडक्ट बना रही है। और ये जो Porseal C900 प्रोडक्ट है, ये भी इन्हीं का प्रोडक्ट है। भले आप tile terracing, Kota stone, marble, coba, new roof, हर एक क्रैक का ये इलाज करेगा। और लीकेज स्टार्ट मतलब लीकेज ख़त्म कर देता है। छः घंटे जैसे ही लगाओगे उसके बाद लीकेज ख़त्म हो गई होगी। तो अगर आप बाय करना चाहते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ, कंपनी की डिटेल भी रहेगी, प्रोडक्ट भी आप बाय कर सकते हो। कोई फोर्स आपको नहीं कर रहा है, लेकिन अच्छा प्रोडक्ट है। अगर बाय करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है।